नमस्कार बच्चों, आपका ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। मेरा नाम मिंकल वर्मा है और आज अपन पढ़ेंगे Akshar Gyan. Akshar Gyan के अंतर्गत हमने अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ पढ़ लिया था। आज अपन पढ़ेंगे आओ। ये भी एक ओ है, बड़ा ओ, आओ। ठीक है, Akshar Gyan के अंतर्गत आज अपन ओ को पढ़ेंगे। चलो अपन पढ़ते हैं इसे। क्या आप तैयार हो इसे पढ़ने के लिए? बिल्कुल तैयार हो। चलो अपन इसे पढ़ते हैं। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये है ओ। ओ से औरत। क्या है ये? ओ। ओ से औरत। जो पहले छोटा ओ था उसमें सिर्फ एक मात्रा लगी थी, अब इसमें कितनी मात्राएं लगी हैं? दो। तो ये क्या है? ओ। देखो अब ये दिखाई दे रही है आपको ये सुंदर सा चित्र, यह एक औरत का चित्र है। तो ओ से औरत। औरत, औरत कौन होती है? औरत आपकी माँ है, बहन है, ये सब क्या है? औरत है। औरत क्या करती है? आपकी मम्मा आपका घर का कितना काम करती है, आपकी देखभाल करती है, आपसे कितना प्यार करती है, आपको कहीं चोट ना लग जाए वो आपका कितना ध्यान रखती है, आपको हर पल हर समय कभी भी अकेला महसूस नहीं करने देती है। तो ओ से क्या होता है? ओ से होता है औरत। औरत क्या होता है? ओ से औरत। ओ से औरत माँ कहलाती, सब बच्चे बच्चों के मन को भाती। तो ओ से औरत क्या कहलाती है? माँ। और सब बच्चों को क्या मन को भाती है। तो फिर से बोलते हैं अपन, ओ से औरत माँ कहलाती, सब बच्चों के मन को भाती। फिर से एक बार, एक बार आप भी मेरे साथ गाओगे ना? चलो अपन इसे मिलकर गाते हैं। ओ से औरत माँ कहलाती, सब बच्चों के मन को भाती। ओ से औरत। अब अपन आगे बढ़े, चलो अपन आगे बढ़ते हैं। ये देखो एक बार सुंदर से चित्र को, ओ से औरत को आगे देखो। ओ से क्या होता है? एक तो होता है ओ से औरत, दूसरा होता है ओ से औलाद। औलाद मतलब आप क्या हो अपने माँ बाप की औलाद, तो ओ से औलाद। बच्चों को क्या बोलते हैं? बच्चों को औलाद भी बोलते हैं। तो ओ से औलाद, ओ से होता है औरत, ओ से होता है औलाद, ओ से होता है औरत और ओ से होता है औलाद। फिर से देखो और क्या होता है औ से? औ से औजार। औजार आपने देखे हैं? कुछ इस तरीके के होते हैं औजार। इस बकेट में देखो क्या रखे हुए हैं, औजार। ये औजार कहाँ काम आते हैं? देखो, अगर आपके घर में कोई रिपेयरिंग का काम चल रहा है या फिर गाड़ी को ठीक करना है, गाड़ी को खोलना है और वापस बंद करना है, किसी की स्क्रू को टाइट करना है, तो वहां पर क्या काम आएंगे? औजार। तो ओ से औजार, ओ से होता है औ से औरत, ओ से होता है ओ से औलाद, और ओ से क्या होता है बच्चों? ओ से होता है ओ से औजार, ओ से औरत, ओ से औलाद, ओ से औजार। आगे देखते हैं और बड़े ओ से क्या क्या होते हैं। औ से औषधि। औषधि, औषधि एक तरीके की अगर अपन बोले तो औषधि का सही अर्थ दवाई होता है। दवाई, दवाई जैसे कि ये औषधि क्या किससे बनती है? ये नेचुरल चीजों से बनती है, पेड़ पौधों से। कोई कोई होते हैं ना पेड़, जैसे कि बबूल के पेड़ से कोलगेट बनता है। तो वैसे ही उस तरीके से बहुत सारे जो पेड़ पौधे होते हैं उनसे औषधि बनती है। जैसे कि आजकल के ज़माने में अगर किसी के चोट लग जाए, कोई बीमार हो जाए, तो अपन उसको झटपट से डॉक्टर के पास लेके चले जाते हैं और डॉक्टर हमें चेक भी कर देता है और दवाई भी दे देता है। लेकिन पिछले पुराने जमाने में जब किसी की लग जाती थी या फिर उसकी तबीयत खराब हो जाती थी तो वैद्य क्या करते थे? बहुत सारी जड़ू जड़ी बूटियों को लेकर, पेड़ की कोई अच्छी अच्छी चीजों को लेकर उससे दवाई बनाते थे जिससे जल्दी असर होता था। तो ओ से औषधि, ओ से होता है ओ से औरत, ओ से औलाद, ओ से औजार और ओ से औषधि। अब आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं, वो भी साउंड के साथ? क्या आप इसे देखने के लिए तैयार हैं? चलो अब अपन इसे साउंड के साथ देखते हैं।
एक मिनट, जरा थोड़ा इंतजार करेंगे आप। चलो अब अपन इसे साउंड के साथ देखते हैं। तैयार हो जाइए और ये देखिए।
औ, औ से औरत, औ से औरत माँ कहलाती, सब बच्चों के मन को भाती। औ से औलाद,
औलाद,
औ से
औजार, ओ से औषधि।
औषधि।
एक बार फिर से देख लेते हैं।
औ, औ से औरत, औ से औरत माँ कहलाती,
औरत, सब बच्चों के मन को भाती।
औ से औलाद,
औलाद,
औ से
औजार,
औ से औषधि।
औषधि। तो बच्चों आज हमने सीखा औ से औरत, ओ से औलाद, ओ से औजार और औ से औषधि। आप इसे बार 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 उच्चारण कीजिए और ओ को अच्छे से सीख लीजिए। अ से लेकर ओ तक आपको पूरे तरीके से याद होने चाहिए। तब तक के लिए धन्यवाद। आप इसे बार बार प्रैक्टिस करते रहिए। ओके बच्चों, तब तक के लिए धन्यवाद।